नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे फ़ोटो का जो बैकग्राउंड होता है उसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। हमें कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है कि हमारे पास में कोई फ़ोटो है जिसका बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, हमको उसे चेंज करना है, तो वो हम कैसे करेंगे बहुत ही आसानी से। और इसके लिए आपको कहीं शॉप पे जाना पड़ता है उसके बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए और ढेर सारा पैसा देना होता है, लेकिन हम उसको अपने हाथ से ही कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो इसके लिए क्या करना है कि आपको अपना Laptop ओपन करना है और अगर आपके पास में Laptop विंडो 10 है तो इसमें इनबिल्ट ऐप है वो, अगर आपके पास में कोई दूसरा है तो आपको कोई थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करना होगा। तो आज हम बात करने वाले हैं विंडो 10 के बारे में और इसमें वो ऑप्शन इनबिल्ट होता है जिससे आपका फ़ोटो का जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो सकता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं और देखते हैं हम ये कैसे क्या करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले आपको अपना Laptop ओपन करना है और यहाँ पे जो सर्च बॉक्स होता है, सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है प्रिंट 3D। क्या टाइप करना है? Print 3D। आप देख रहे हैं कि जैसे हमने प्रिंट 3D यहाँ पे लिखा है, ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मेरे पास में प्रिंट 3D का ऑप्शन आ गया है। हमको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये इस टाइप से खुल के आएगा। आप देख रहे हैं मेरे जो भी मेरा स्क्रीन यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे आपको न्यू पे क्लिक करना है। ये जो न्यू का ऑप्शन है, आप न्यू पे क्लिक कीजिए। न्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप से पॉपअप बन के आ जाएगा। आप देख रहे हैं कि यहाँ से ढेर सारे ऑप्शन हैं। हमें क्या करना होगा, हमें जाना है मीनू पे। मीनू पे जाने के बाद हमें यहाँ पे ब्राउज फाइल पे क्लिक कर देना है। ब्राउज फाइल पे हम जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितने भी मतलब आपका वो जो मतलब जहाँ भी आपका फ़ोटो है वो आपको ले जाएगा, वहाँ से आप अपना फ़ोटो सेलेक्ट कीजिए। जैसे मेरे पास में ये फ़ोटो है, हम इसको राइट क्लिक करते हैं और इसको ओपन कर देते हैं। ये फ़ोटो वहाँ से सेलेक्ट होके मेरे इसमें आ जाएगा, क्योंकि हमें इस फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करना है। जैसे ये मेरे पास में फ़ोटो है, हमको इसका जो बैकग्राउंड है वो मुझे चेंज करना है। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो इसका मुझे बैकग्राउंड चेंज करना है। इसके लिए बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपका इसमें एक ऑप्शन होगा मैजिक सेलेक्ट। आप देख रहे हैं यहाँ पे दिख रहा है मैजिक सेलेक्ट। आप मैजिक सेलेक्ट पे टच कीजिएगा। उसके बाद आपका ये एक क्रॉप करके आ जाएगा। मतलब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 3-4 डॉट यहाँ पे बन गए हैं। इसमें आपको क्या करना है कि जितना आपको फ़ोटो है उतना आपको ले लेना। मतलब चारों तरफ से इसको ऐसे ऐसे ड्रैग कर लेते हैं जितना मेरा फ़ोटो है या जितना मुझे चाहिए, ठीक है। मैं ऊपर से भी कर लूँगा इसको ऐसे। आप देख रहे हैं कि मैंने इसको कर दिया। और मुझे ये नीचे का नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ इतना ही चाहिए, तो हम इसको इतना रख देंगे। अब यहाँ पे करना है नेक्स्ट, ये तो नेक्स्ट का ऑप्शन है, मुझे ये नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये देखिए हमने जितना इसको दिया था उतना ये सेलेक्ट करके हमको दे दिया है। अब लेकिन इसमें कुछ कुछ पार्ट मेरे एक्स्ट्रा भी बैकग्राउंड के आ गए हैं, उनको मुझे हटाना होगा। तो आप ऊपर देख रहे हैं कि यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक है ऐड, दूसरा है Remove. तो ऐड का मतलब ये है कि अगर कोई पार्ट आपका कट गया है तो आप इसको यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अगर कोई पार्ट आपको Remove करना है जो एक्स्ट्रा आ गया है तो आप उसको यहाँ से हटा सकते हैं। जैसे ये पार्ट इतना मेरा एक्स्ट्रा आ गया है जिसके मुझे कोई ज़रूरत यहाँ पे है नहीं। दूसरा ये मेरा यहाँ पे एक्स्ट्रा आ गया है, हमको ये भी हटाना है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, Remove वाले पे टच करना है और जितना आपको पार्ट हटाना है वहाँ से इसको सेलेक्ट कीजिए, राइट मतलब लेफ्ट क्लिक कीजिए और उसको ऐसे ड्रैग कर दीजिए, जैसा मैं ड्रैग कर रहा हूँ इधर से ऐसे। ध्यान रखिए कि एक्स्ट्रा चीज़ें आपकी ना कटें, इसको कर दीजिए। ये देखिए अब आपने जितना किया तो वो यहाँ से हट गया। हमें इधर भी यही है करना है, तो हम इसको क्या करेंगे, इसको ऐसे ही ड्रैग करेंगे यहाँ से और बहुत ही आसानी से थोड़ा सा करके हम इसको पूरा ड्रैग कर देंगे। मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ, आप आराम से कीजिएगा ताकि आपकी एक्स्ट्रा चीज़ें कुछ ना कटें। ये देखिए ये मेरा यहाँ से Remove हो गया है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि ये जो सेलेक्ट हुआ इसमें ये हाथ, जो हाथ है ना, हाथ नहीं आया है उसका। तो हमें क्या करना होगा, मुझे ऐड पे क्लिक करना है, हाथ वाले ऑप्शन पे जहाँ से हाथ है हमें इसको ले जाना। हम इसको पहले चाहें तो थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं ताकि हमें अच्छे से दिखे। हाथ वाले ऑप्शन को हमें ऐसे ले लेना है ताकि हाथ मेरा कटे नहीं, सेलेक्ट हो जाए। मुझे इतना लिया था और मुझे इसको यहाँ से ऐसे कर देना है। अब आप देखिए हाथ भी आ गया, लेकिन इसमें एक थोड़ा सा यहाँ पे ये भी आ गया। हम इसको Remove कर देंगे यहाँ से, इसको पकड़ेंगे ऐसे और इसको हम ऐसे ड्रैग कर देंगे यहाँ से। अब ये जो पार्ट हमारा एक्स्ट्रा हुआ ये हट गया। अब आप देख रहे हैं कि यह आ गया इसमें। अब यहाँ पे ये छोटा सा पार्ट और भी है जो Remove करना है मुझे, तो हम इसको ऐसे पकड़ेंगे और इसको ऐसे हम ड्रैग कर देंगे, तो ये आप देखेंगे कि यहाँ का पार्ट ये हट गया। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये थोड़ा सा काला काला दिख रहा है, हमको इसे ठीक करना है, तो इसके लिए हम ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद यहाँ भी हम इसको पूरा सही कर लेंगे ताकि ये अच्छे से दिख जाए, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि ये पूरा सेलेक्ट हो गया है। यहाँ भी हमें मुझे ऐसे ही करना है, जो जो चीज़ें छूट गई हैं ये देखिए ये पूरा मेरा सेलेक्ट हो गया है। अब हमें करना है इसको डन, हम इसको डन कर लेंगे।
ये देखिए हमने इसको डन किया और ये मेरा फ़ोटो बनके तैयार हो गया। हम इसको चाहें तो यहाँ से अलग भी कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं कि ये मेरा फ़ोटो एक्स्ट्रा हो गया। हम इसको चाहें तो हम इसको राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी करके कहीं भी हम इसको किसी भी पावर पॉइंट पे या किसी भी वर्ड पे पेस्ट कर सकते हैं। नहीं तो हम इस फाइल को सेव कर सकते हैं कहीं हमें अगर ज़रूरत होती है तो। ठीक है, बैकग्राउंड है, हम इसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो आप इफेक्ट वाले ऑप्शन पे जाइएगा और यहाँ पे आपको इसके बाद क्या करना है, जो बैकग्राउंड आपको दिख रहा है इस बैकग्राउंड को हटाना है तो आपको जाना है कैनवास वाले ऑप्शन पे, कैनवास लिखा हुआ है, इस पे जाइए और शो कैनवास को आप ऑफ कर दीजिए। आप देख रहे हैं कि आपका सिर्फ फ़ोटो यहाँ पे दिख रहा है, बाकी सारा कुछ हट गया है। अब अगर फ़ोटो पे आपको कोई बैकग्राउंड देना है तो इफेक्ट वाले पे जाइए और यहाँ से जो भी आपको बैकग्राउंड देना है आप इस पे दे सकते हैं। अपने मन के हिसाब से जो भी आपको बैकग्राउंड यहाँ पे अच्छा लगता है आप दे सकते हैं। नहीं देना चाहते हैं बैकग्राउंड तो कोई बात नहीं है, वो जैसे था ऐसे ही रखिए। अब इसको आप सेव कर लीजिए। सेव करने के लिए क्या करेंगे, इसके लिए आपको जाना होगा मेनू में और यहाँ पे एक ऑप्शन है सेव अस का, इसको आप टच कीजिएगा और यहाँ पे क्योंकि आपको वो इमेज है, आपको इमेज पे टच करना है। इमेज आपका यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए आपका इमेज आ गया है। अब इसको आप किस फाइल में सेव करना चाहते हैं, अगर आप JPG में सेव करेंगे तो ये इस तरह से सेव होगा, लेकिन अगर आप PNG में इसको सेव करेंगे, यहाँ पे PNG का ऑप्शन है, तो इसका जो बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे ट्रांसपेरेंट पे टिक कर दीजिएगा। ठीक है, तो अब आपका ये बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट हो गया, मतलब आप ये फ़ोटो किसी भी चीज़ पे लगाएंगे तो ये लग जाएगा, इसका कोई बैकग्राउंड नहीं है। आप इसको कहीं भी लगा देंगे ये अच्छे से लग जाएगा। उसके बाद क्या करना है, नीचे आकर के आप इसको सेव कर लीजिए। आप जब सेव पे टच करेंगे तो ये आपसे लोकेशन पूछेगा कि आपको ये कहाँ सेव करना है, आपको ये दे देना है। आप अगर इसको जहाँ भी चाह रहे हो, जैसे मैं इसको डेस्कटॉप पे चाह रहा हूँ तो मैं इसको डेस्कटॉप पे यहाँ से लोकेशन दे दूँगा ऐसे। और अगर हमें कुछ चीज़ का नाम डालना है तो यहाँ पे डाल सकते हैं और हम इसको यहाँ पे सेव कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि ये मेरा फ़ोटो हमारे गैलरी में सेव हो गया है, मतलब हमारा जो फ़ोटो है वो वहाँ पे सेव हो गया। ये आप देख रहे हैं कि ये मेरा फ़ोटो यहाँ पे सेव होके आ गया। हम इसको अगर ओपन करते हैं तो आप देख रहे हैं कि ये भी ओपन हो जाएगा, बट इसमें कोई बैकग्राउंड नहीं है। तो बैकग्राउंड नहीं है तो यह आराम ये होता है कि आप इसको जहाँ भी लगाएंगे बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। आप देख रहे हैं कि ये हमारा यहाँ पे आ गया है। ठीक है, तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा कि हम किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी एक रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।